नमस्कार। कोरोना में आपने एक दवाई का नाम जरूर से सुना होगा। दवाई का नाम है Dolo 650। हर एक डॉक्टर ने आपको रिकमेंड किया होगा कि बदन दर्द हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, जुकाम हो रही है, कुछ भी हो रहा है, डोलो ले लो। डोलो इतनी फेमस हो गई कि इनका कारोबार सिर्फ कोरोना में 300% बढ़ गया। जो इनका टोटल रेवेन्यू था 300% तक बढ़ गया। और अब एक सुनवाई चल रही है Supreme Court में और इसमें यह दावा किया जा रहा है कि डोलो कंपनी ने अपने सेल्स प्रमोशन के नाम पे, या हम यूं कहें कि अपनी दवाइयों की ज्यादा बिक्री के लिए डॉक्टर्स को 1000 करोड़ से ज्यादा के गिफ्ट दिए हैं। अलग-अलग तरीके से डॉक्टर्स को गिफ्ट दिए जाते हैं, छोटे-मोटे, कभी कुछ टी शर्ट्स मिल जाती है, कभी मान लो प्रेस मिल गई, कभी कार मिल गई, कभी कुछ लैपटॉप मिल गया। इस तरीके के गिफ्ट जो है उनको मिलते रहते हैं। नोट नोटपैड वगैरह, ये तो बहुत छोटे वाले हो गए। तो 1000 करोड़ तक के गिफ्ट जो है डोलो कंपनी ने डॉक्टर्स को दिए ताकि वो रिकमेंड करे पेशेंट को कि भाई आप जो है Dolo 650 लो, आप नॉर्मल पैरासीटामोल मत लो। अब ये Dolo 650 है क्या? Dolo 650 एक तरह की पैरासीटामोल ही है। जो आप नॉर्मल पैरासीटामोल खाते हो वही वाली टेबलेट है डोलो जो है। इसका अलग से इन्होंने नाम रख दिया, इसका एमजी जो है वो है 650। मार्केट में और भी आती है, जैसे आपने सुमो नाम सुना होगा, क्रोसिन आती थी, ये सब पैरासीटामोल की ही टेबलेट है, बट ये सारी की सारी 500 एमजी तक वाली है। ज्यादातर जो है आपको पैरासीटामोल 500 एमजी तक की मिलेगी। डोलो इसमें अकेले 650 एमजी के साथ आता है। तो लोगों को लगा, डॉक्टर्स ने रिकमेंड किया कि भाई जब डोलो भी असर ना कर रही है आपके तो कुछ और असर नहीं करेगा, या डोलो की जो एमजी है वो बड़ी हाई है तो आपको डोलो ही खानी चाहिए। और अब जाके पता चल रहा है कि इसके पीछे कौन था, क्यों डॉक्टर्स हमें बार-बार बोल रहे थे कि भाई डोलो खाओ, डोलो खाओ। तो एक संस्था है, इन्होंने Supreme Court में एक याचिका दायर की कि डोलो ने जो किया है वो आम लोगों की सेहत के साथ खिलवाड़ किया है और इसमें हमारे डॉक्टर्स बराबर के दोषी हैं, क्योंकि उन लोगों ने कुछ फ्री के गिफ्ट्स के लिए लोगों, आम लोग जो है आपके और मेरे जैसे, उनके लिए डोलो भर भर के लिखी है। 5 दिन खानी चाहिए तो 10 दिन मिली। तो इस तरीके से डोलो जो है वो पूरी तरह फैल गई। अब Supreme Court में सुनवाई चल रही है। सुनवाई में Supreme Court के जजेस बैठे हुए हैं, D Y Chandrachud, A S Bopanna, इनकी बेंच जो है सुनवाई कर रही है। और तो और जज साहब ने खुद कहा कि यार ये वाली टेबलेट तो मैंने भी कोरोना में खाई है, तो उनको रियलाइज हुआ कि ये सारा जो गेम है फ्री बीज का, फ्री गिफ्ट्स देने का, ये कितना खतरनाक है। अब इसमें भी एक चीज है कि डोलो ऐसा कैसे कर पाई कि डोलो ने 1000 करोड़ से ज्यादा के गिफ्ट कैसे दे दिए, बाकी पैरासीटामोल कंपनी ऐसा क्यों नहीं कर पाती है। देखिए, एक जो भारत के अंदर ड्रग प्राइसिंग अथॉरिटी काम करती है, वो क्या करती है कि 500 mg तक की जो टेबलेट्स है उनके ऊपर कंट्रोल रखती है। कंट्रोल कैसे रखती है कि उनकी जो कीमतें हैं वो सरकार तय करती है। ड्रग प्राइसिंग अथॉरिटी जो है वो 500 mg तक की टेबलेट की कीमत जो है डिसाइड करते हैं। अब डोलो वालों ने अलग गेम रचा। इन्होंने क्या किया, अपनी जो mg है उसको 500 ना करके 650 ले गए। अब 500 से ऊपर अगर mg है तो कंपनी या फिर वो जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है वो डिसाइड करेगी कि हमारी टेबलेट का पैसा कितना होगा। और यहां से सारी चीज डोलो के हाथ में आ गई। हालांकि डोलो का जो पत्ता है लगभग ज्यादा का नहीं आता, तीस एक रुपए का ही पत्ता है, लेकिन पैरासीटामोल की कीमत इतनी नहीं होती है अगर सरकार तय करे तो। तो यहां से डोलो के पास खूब रेवेन्यू आया जम के, और अब Supreme Court ने उनसे जवाब मांगा है। प्लस साथ ही साथ अभी पिछले कुछ दिनों में इनके ऊपर छापे भी पड़े थे, जिनमें यह भी पता चला कि डोलो कंपनी जो है उन्होंने लगभग 300 करोड़ से ज्यादा रुपयों की टैक्स की चोरी, चोरी जो है वो की है। तो एक तरफ तो टैक्स की चोरी, दूसरी तरफ 1000 करोड़ से ज्यादा का टैक्स जो, सॉरी, गिफ्ट जो है इन्होंने डॉक्टर्स को दिया है। तो आपके और मेरे जैसे लोगों को सोचने लायक विषय है ये कि क्या हमें डॉक्टर्स की रिकमेंडेशन के ऊपर कोई डॉक्टर, दवाइयां जो है वो खानी चाहिए या नहीं खानी चाहिए। आखिर हम विश्वास करें तो किस पे करें, आखिरी उम्मीद तो डॉक्टर ही होती है। और डॉक्टर्स भी अगर ऐसी ही चीजों में फंस गए तो आम आदमी का तो बंटाधार होना तय है। तो इसके लिए Supreme Court ने अगले 10 दिनों में कंपनी से जवाब मांगा है कि आप ये बताओ। प्लस साथ ही साथ जो याचिकाकर्ता हैं उनका कहना है कि आप जैसे ड्रग प्राइसिंग कंट्रोलिंग अथॉरिटी जो है, ड्रग प्राइसिंग अथॉरिटी की तरह आप एक आपकी 500 mg की जैसे 500 mg तक की दवाइयां आप जो है डिसाइड कर पा रहे हो कि इनकी कीमत क्या होगी, ऐसे ही सारी दवाइयों के लिए एक अथॉरिटी होनी चाहिए जो देश में डिसाइड करे कि दवाई जो है वो किस कीमत से ज्यादा नहीं बिकेगी, ताकि ये जो फ्री, गिफ्ट बांटने का जो कल्चर चल रहा है, इस कल्चर को कैसे भी करके रोका जा सके ताकि आम लोगों के साथ में खिलवाड़ नहीं हो। अभी देखना है कि Supreme Court जो है इस फैसले में कहां तक जाता है। क्या एक ऐसी अथॉरिटी सच में एग्जिस्टेंस में आ पाएगी जिसकी सच में बहुत जरूरत है, क्योंकि 500 mg की ज्यादातर दवाइयां जो है कम, ज़्यादातर दवाइयों में क्या कर दिया जाता है कि एमजी जानबूझ के बढ़ा दी जाती है ताकि सरकार के नियंत्रण में ना रहे कीमत, कंपनी उन कीमतों को डिसाइड कर सके। तो ये पूरा खेल चल रहा है, इसके लिए एक अथॉरिटी आनी ही चाहिए और हमें उम्मीद है कि Supreme Court ऐसी अथॉरिटी की जरूर से बात करेगा ताकि हमारे लिए भी कुछ ना कुछ इसका फायदा मिल पाएगा, कीमतें कम हो जाएगी और जो फ्री गिफ्ट जा रहे हैं उन पे थोड़ी लगाम लग पाएगी, क्योंकि दवा, जो दवा कंपनियां हैं, फार्मा कंपनियां हैं, उनके बीच का कंपटीशन खत्म हो पाएगा। ये कंपटीशन तभी हो सकता है जब लिमिट सिर्फ 500 mg ना हो, लिमिट उससे ऊपर की भी होनी चाहिए, क्योंकि हम देख चुके हैं डोलो नॉर्मल पैरासीटामोल है, आज पता चल रहा है रेमडेसिविर का आपने सुना होगा, भर भर के इंजेक्शन बिक रहे थे, कुछ फायदा नहीं हुआ। और ये बात इससे हमारे जजेस तो क्या हायर से हायर अथॉरिटी भी नहीं बच पा रही है। जो एक तरफ रेवड़ी कल्चर पॉलिटिक्स में चल रहा है, सेम कल्चर यहां चल रहा है, यहां डॉक्टर्स को गिफ्ट दिए जा रहे हैं। तो उम्मीद है कि जल्दी ही Supreme Court इस मामले में सख्त डिसीजन लेगा ताकि आगे से ऐसी कोई कंपनी है वो ऐसा कुछ ना करे और आम लोगों की जो सेहत है उसके साथ एटलीस्ट इस तरीके का मजाक तो ना हो कि उनको ऐसी टेबलेट्स दे दी जाए जो उनके किसी काम की ही नहीं है, सिर्फ इसलिए कि डॉक्टर्स को कुछ पैसा मिल सके, फार्मास्यूटिकल कंपनीज को कुछ ऐसा मिल सके। तो देखते हैं, जल्दी ही एक अपडेट आएगी इस बारे में अगले 10 दिनों के अंदर अंदर, क्योंकि 10 दिनों में अगली सुनवाई है और कंपनी को टाइम पीरियड भी 10 दिनों का मिला है, तो पता चलेगा कि कंपनी और ऐसी ही जो कल्चर चल रहा है इसके साथ क्या होने वाला है। क्या एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी बनेगी जो ड्रग्स की प्राइस को कंट्रोल करेगी। जल्दी ही मिलेंगे अगले अपडेट के साथ, जैसे ही कुछ न्यूज आती है इससे रिलेटेड। वैसे उम्मीद है कि एक अथॉरिटी हमें देखने को मिलेगी जल्दी ही, या फिर हो सकता है कि जो रिसेंट में अथॉरिटी काम कर रही है प्राइस को कंट्रोल करने के लिए, उसी अथॉरिटी की पावर जो है उसे बढ़ा दिया जाए। वैसे ऐसा कदम जरूर उठाया जाना चाहिए, ये हम सबके हित में होगा। ठीक है, तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। इसी इंफॉर्मेशन के साथ मैं वीडियो खत्म करता हूं। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।